नमस्कार, स्वागत है LNMU Notes में। LALIT NARAYAN MITHILA UNIVERSITY DARBHANGA LNMU Darbhanga ने UG BA BSc BCom session 22-25 part 2 का जो एग्जामिनेशन फॉर्म है, फॉर्म भरने का डेट, ऑनलाइन फॉर्म भरने का डेट जो है वो जारी कर दिया है। तो LNMU Part 2 degree 2 का जो है वो फॉर्म जो है वो आप भर सकते हैं, जिसके लिए नोटिस जारी कर दिया गया है। तो हम लोग समझ लेते हैं कि नोटिस में क्या लिखा गया है और आपको जो है वो एग्ज़ाम फॉर्म कब से कब तक ऑनलाइन करना है और एग्ज़ाम फॉर्म में जो कुछ गलत हो जाता है फॉर्म भरते वक्त उसको कब से कब तक सही करने का डेट दिया गया है। तो सारा चीज़ जो है वो नोटिस में लिखा गया है, उसको जो है वो हम लोग देख लेते हैं कि नोटिस में क्या कैसे कहा जा रहा है। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं कि एग्ज़ाम फॉर्म कौन-कौन भर सकता है। तो एग्ज़ाम फॉर्म वही भर सकता है जो पार्ट 1 में पास है या फिर प्रमोटेड है। पार्ट 1 में पास है या प्रमोटेड है तो आप जो है वो पार्ट 2 का एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं। पार्ट 1 में फेल है तो एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भर सकते पार्ट 2 का। साफ-साफ यहाँ लिखा गया है, प्रथम खंड में उत्तीर्ण या जो प्रमोटेड है उसके लिए जो है एग्ज़ाम फॉर्म ऑनलाइन भरने का डेट जारी किया गया है। आप अगर पार्ट 1 में फेल है तो आप एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ठीक है। तो session 22-25 में पार्ट 1 में अगर फेल है तो वो एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भर पाएगा पार्ट 2 का, और अगर पर-, प्रमोटेड है या फिर पास है तो आप पार्ट 2 का एग्ज़ाम फॉर्म ऑनलाइन भर सकते हैं। तो 22-25 पार्ट 2 का जो एग्ज़ाम फॉर्म है वो ऑनलाइन भरा जाएगा कब से कब तक? 10 अप्रैल से लेके 25 अप्रैल तक, बिना फाइन के साथ 10 अप्रैल से लेके 25 अप्रैल तक आप पार्ट 2 का एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं। और फाइन के साथ 26 अप्रैल से 30 अप्रैल तक, फाइन के साथ 26 अप्रैल से 30 अप्रैल तक जो है वो आप ऑनलाइन एग्ज़ाम फॉर्म भर पाइएगा। और अगर फॉर्म में कुछ गलती हो जाता है फॉर्म भरते वक्त, एग्जामिनेशन फॉर्म ऑनलाइन भरते वक्त अगर कुछ मिस्टेक हो जाता है तो आप जो है वो उसको सुधार कर सकते हैं ऑनलाइन। अब उसको जो है वो आप ऑनलाइन सुधार कर पाइएगा 5 मई से, यानी 5/5 से 8/5 तक, 8 मई तक जो है वो आप सुधार कर सकते हैं, आपको सुधार करने का मौका दिया जाएगा। और जो भी आप, अ, फॉर्म भरिएगा उसको आपको जो है वो जैसे कि, अ, फॉर्म भरते वक्त जो भी आपका प्रिंट आउट निकलेगा, प्रिंट आउट को एक कॉपी अपने पास रखना है और एक कॉपी जो है वो आपको अपने कॉलेज में जाके जमा करना है, ठीक है। तो ह-, पार्ट 2 का exam form LNMU Darbhanga session 22-25 part 2 का जो एग्ज़ाम फॉर्म है वो 10 अप्रैल से ऑनलाइन भरना स्टार्ट होगा, जो 25 अप्रैल तक भर सकते हैं बिना फाइन के साथ। फाइन के साथ 26 अप्रैल से लेके 30 अप्रैल तक भर सकते हैं। और फॉर्म में करेक्शन जो होगा, कुछ गलत हो गया तो उसको ठीक करने का 5 मई से लेके 8 मई तक जो है वो आप ऑनलाइन कर सकते हैं। फिलहाल एग्ज़ाम का डेट जो है वो मान के चलिए इसके ही 15-20 दिन बाद, ये महीना बाद जो भी फॉर्म भरना है, मतलब कि मान के चलिए कि आपका अगर मई तक जो है वो फॉर्म भरा ही जा रहा है तो लगभग मई लास्ट या जून में जो है वो आपका जून फर्स्ट में जो है आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। तो पार्ट टू, अ, पार्ट 2 का एग्ज़ाम डेट का अंदाज़ा अगर लगाया जाए तो मई लास्ट में या फिर जून फर्स्ट में जो है वो आपका एग्ज़ाम हो सकता है, जैसा कि आप लोगों को कैलेंडर के हिसाब से पहले ही बता दिया गया था। अगर कोई आगे अपडेट आता है तो आपको अपडेट कर दिया जाएगा।
तो इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ LNMU Notes के यूट्यूब चैनल पे।